नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है target classes with Harish sir में। इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुँच सके। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। सरकार ने कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो ये बढ़ाया गया है 17 मई तक। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। जनता कर्फ्यू प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर 22 मार्च 2020 को लगाया गया। प्रथम चरण में लॉकडाउन हुआ 25 मार्च से 14 अप्रैल या 14 अप्रैल तक 21 दिनों का। द्वितीय चरण में लॉकडाउन हुआ 15 अप्रैल से 3 मई तक, जो चला टोटल 19 दिन। और तृतीय चरण जो आज से चालू हुआ है, स्टार्ट हुआ है 4 मई से 17 मई तक, जो रहेगा 14 दिनों के लिए। देखते हैं next question, question number two. PPE kit उत्पादन में भारत विश्व में किस स्थान पर है? तो भारत विश्व में है दूसरे स्थान पर, प्रथम स्थान पर है चाइना। पीपीई का फुल फॉर्म देख लेते हैं क्या होता है। ये होता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। बात कर लेते हैं भारत की, तो भारत के राष्ट्रपति हैं वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद जी, ये हैं फोर्टीन्थ नंबर के। उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, ये हैं थर्टीन्थ नंबर के। प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, जो हैं फिफ्टींथ नंबर के। और भारत की राजधानी है नई दिल्ली, जो बनाई गई 1911 के बाद से। भारत का प्रथम नागरिक होता है भारत का राष्ट्रपति, और तीनों सेनाओं का प्रमुख भी कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। आईसीसी की ओर से जारी ताजा रैंकिंग में कौन भारत को पीछे छोड़कर टेस्ट रैंकिंग में नंबर वन बन गया है? तो ये बन गया है ऑस्ट्रेलिया। पहले कौन था? भारत, उसके बाद अब ऑस्ट्रेलिया हो गया है। अब ताज़ा जो रैंकिंग आई है उसमें कौन सा देश किस स्थान पर, ये देख लेते हैं। टेस्ट रैंकिंग में नंबर एक पे है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड पे है न्यूजीलैंड और थर्ड पे है इंडिया। टेस्ट रैंकिंग में इंडिया कितना, कितने नंबर पे है? थर्ड पे। ओडीआई यानी वनडे इंटरनेशनल जो गेम्स होते हैं उसमें इंग्लैंड है फर्स्ट पे, इंडिया है सेकंड पे और न्यूजीलैंड है थर्ड पे। और टी ट्वेंटी जो मैचेस होते हैं उसमें ऑस्ट्रेलिया है फर्स्ट पे और इंग्लैंड है सेकंड पे और इंडिया है थर्ड पे। तो इंडिया थर्ड पे किसके, किसमें किसमें है? टेस्ट और टी ट्वेंटी में, और जबकि ओडीआई में सेकंड स्थान पे है। बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। मुद्रा यहाँ पे चलती है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। नेशनल लैंग्वेज यहाँ पे बोली जाती है English. Prime minister present time के स्कॉट मॉरिसन। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ये ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा महाद्वीप है। और आईसीसी से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। आईसीसी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसका हेडक्वार्टर है दुबई में। चेयरमैन इसके प्रेजेंट टाइम के हैं शशांक मनोहर और सीईओ हैं मनु साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर।
किस खिलाड़ी ने वर्चुअल मैड्रिड ओपन का खिताब जीत लिया? ये जीता है एंडी मरे ने। तो इनके कोच प्रेजेंट टाइम के जैमी डेल गॉडो। और एंडी मरे किस टीम से खेलते हैं? ब्रिटिश टेनिस प्लेयर हैं, ये ब्रिटिश की टीम से खेलते हैं, यानी ब्रिटेन की टीम से खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five, NBA academy India के किस खिलाड़ी को Point Park University basketball team ने सत्र 2020-21 के लिए विदेशी खिलाड़ी के रूप में चुना है? तो ये चुने गए हैं जगशानवीर सिंह। ये किसको चुना गया? जगशानवीर सिंह को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, महाराष्ट्र विधान परिषद के चुनाव कब कराए जाने की घोषणा की गई है? तो ये चुनाव कराए जाने की घोषणा की गई 21 मई से, यानी यहाँ पे चुनाव कराए जाएंगे 21 मई से। तो अभी हाल ही में WhatsApp order booking service Maharashtra में जियो मार्ट के द्वारा लॉन्च की गई थी। ये जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इससे कई राज्यों ने अपने अपने यहाँ कई तरीके के ऐप लॉन्च किए हैं, तो उसी, उसी श्रृंखला में हाल ही में WhatsApp order booking service Maharashtra में जियो मार्ट द्वारा लॉन्च की गई। बात कर लेते हैं महाराष्ट्र की, तो इसकी राजधानी है मुंबई। इस यहाँ के मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे जी, गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, और भाषा बोली जाती है महाराष्ट्र में मराठी, और मुख्य उत्सव यहाँ पे गणेश उत्सव मनाया जाता है। प्रमुख नेशनल पार्क देख लेते हैं, Tadoba national park, Sanjay Gandhi national park और नवी गांव नेशनल पार्क। और फेमस डांसेस यहाँ के जो फेमस नृत्य हैं वो कौन-कौन से हैं? लावणी, तमाशा, कोली, डिंडी और धनगढ़ी गाजा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, किस देश ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर फाइव जी सर्विस शुरू कर दी है? तो ये सर्विस शुरू की है चाइना ने, यानी चीन ने। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इसकी राजधानी है बीजिंग, चीन का सबसे बड़ा शहर है शंघाई, ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ की है चीनी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग और करेंसी यहाँ पे चलती है रेन मिनमी। और भारत और चीन के मध्य एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है जिसका नाम है मैकमोहन रेखा। और कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, किस भारतीय शो ने 16 अप्रैल 2020 को प्रसारित हुए एपिसोड ने दुनिया भर में सबसे ज़्यादा 7.7 करोड़ देखे जाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये किस एपिसोड ने ये रिकॉर्ड बनाया है? ये रिकॉर्ड बनाया है रामायण ने। रामायण एपिसोड ये डीडी नेशनल पे आता है। तो इससे कुछ रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं। इसका पहला एपिसोड शुरू किया गया था 25 जनवरी उन्नीस सौ को ये डीडी नेशनल पे शुरू किया गया था, जिसको दूरदर्शन भी बोलते हैं। और फाइनल एपिसोड इसका हुआ था 31 जुलाई 1988 को। और प्रोग्राम किसने शुरू किया था, ये क्रिएटर कौन थे? रामानंद सागर जी। और लैंग इसको किस किस भाषा में शुरुआत में लॉन्च किया गया था? हिंदी और बंगाली भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सी अब बॉलीवुड अभिनेत्री यूएन रिकवरी फंड के लिए काम करेंगी? तो ये हैं, इनका नाम है दिया मिर्जा। इनसे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। भारत के लिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सद्भाव दूत और भारतीय वन्य जीव ट्रस्ट वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट का ब्रांड एम्बेसडर अभी नियुक्त किया गया है दिया मिर्जा को। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये यूएन से रिलेटेड है, यूएन के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना यूएन की हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। हेडक्वार्टर इसका है न्यूयॉर्क में और सदस्य देशों की संख्या है एक सौ तिरानबे और इसके हेड हैं एंटोनियो गुटेरस। ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो मान्यता प्राप्त हैं वो हैं Arabic, Chinese, English, French, Russian and Spanish. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, किस देश ने क्रिकेट में गेंद चमकाने के लिए लार एवं पसीने के इस्तेमाल पर रोक लगा दी? तो ये रोक लगाई गई ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है तीन मई को। यह प्रतिवर्ष प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या थी इस बार की? Journalism without fear and favour. Press freedom index में भारत का स्थान रहा था एक सौ बयालीसवां और जबकि इसके पहले भारत का स्थान था एक सौ चालीसवां, यानी एक सौ अस्सी देशों में पहले भारत था एक सौ चालीसवें पे, लेकिन प्रेजेंट टाइम में एक सौ बयालीसवें स्थान पे। और इसी में नेपाल का स्थान रहा था एक सौ बारहवां और पहले स्थान पे रहा था नॉर्वे और सेकंड पे रहा है फिनलैंड और थर्ड पे डेनमार्क, जबकि 180 यानी लास्ट में सबसे लास्ट था उत्तर कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में किस राज्य सरकार ने होम डिलीवरी के माध्यम से गैर जरूरी वस्तुओं की बिक्री को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी गई है पश्चिम बंगाल राज्य सरकार के द्वारा। तो इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, राजधानी कोलकाता है जो हुगली नदी के किनारे पर बसा हुआ है। मुख्यमंत्री प्रेजेंट टाइम के हैं ममता बनर्जी और गवर्नर है जगदीश धनखड़। और नेशनल पार्क कुछ फेमस हैं जो एग्जाम्स में अक्सर आते हैं, Sundarban national park, Jaldapara national park और Buxa national park. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अगर पूछ लिया जाए कि सुंदरबन डेल्टा किस राज्य में है, तो ये पश्चिम बंगाल में है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया गया? ये मनाया गया है दो मई को। तो ये दो मई 2017 को पहली बार मनाया गया था। ये सबसे पहले कब मनाया गया? दो मई 2017 को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हाल ही में बीएसई बोर्ड में पहली स्वतंत्र महिला निदेशक कौन बनी? तो ये बनी है पहली महिला निदेशक एम जयश्री व्यास। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। बीएसई का फुल फॉर्म होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। यह भारत और एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। चेयरमैन इसके हैं विक्रमजीत सेन और एमडी और सीईओ हैं आशीष कुमार चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने चंद्र लैंडिंग सिस्टम का निर्माण करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो ये साझेदारी नासा ने की है स्पेसएक्स, ब्लू ओरिजिन और डायनेटिक्स के साथ में। नासा से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है National Aeronautics and Space Administration. स्थापना हुई थी 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को। मोटो इसका है for the benefit of all. Headquarter इसका स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। एडमिनिस्ट्रेटर इसके हैं जिम ब्रिडेनस्टीन। बात करते हैं स्पेस एक्स की, तो इसके प्रेजेंट टाइम के सीईओ हैं इलॉन मस्क और ब्लू ओरिजिन के सीईओ हैं जेफ बेजोस, जो जिन्होंने किसको अमेजॉन की एक स्थापना भी की है। यानी अमेजॉन कंपनी किसके द्वारा शुरू की गई थी? जेफ बेजोस के द्वारा। आप लोग के लिए एक क्वेश्चन है, डायनेटिक्स, इसके सीईओ कौन है ये आप लोग को बताना है सर्च करके कि इसके सीईओ प्रेजेंट टाइम में कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हाल ही में यस बैंक ने किसे अपना मुख्य जोखिम अधिकारी नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया है नीरज धवन को। तो बात कर लेते हैं यस बैंक की, तो यस बैंक का मुख्यालय है मुंबई में। स्थापना हुई थी इसकी 2004 में। सीईओ इसके प्रेजेंट टाइम के हैं प्रशांत कुमार और टैगलाइन इसकी है एक्सपीरियंस आवर एक्सपर्टाइज। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। ये क्वेश्चन हमने इसलिए लिया है क्योंकि एक वीडियो लेक्चर में हमने केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या नौ बता दी थी, लेकिन उसके केंद्र शासित प्रदेशों की भारत में वर्तमान में संख्या है आठ। तो इसके बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्तमान में केंद्र शासित राज्यों की संख्या है आठ। पहला है दिल्ली जो भारत की राजधानी है, सेकंड है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, थर्ड है चंडीगढ़, फोर्थ है दादरा और नगर हवेली और दमन दीव, फिफ्थ है लक्षद्वीप और सिक्स है पुदुचेरी और सेवंथ पे जम्मू और कश्मीर। ये बनाया गया पाँच अगस्त 2019 को घोषित हुआ और इकतीस अक्टूबर 2019 से प्रभावी हुआ है। और आठ नंबर पर लद्दाख 5 अगस्त 2019 को घोषित हुआ और 31 अक्टूबर 2019 से प्रभावी हुआ है। तो इसको आप लोग सही कर लीजिए कि वहाँ पे हमने जल, जल्दी में नौ बोल दिया था, लेकिन है आठ। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ में कम से कम पाँच दोस्तों को शेयर अवश्य करिएगा, जिससे उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को अभी मिलेगी कंप्यूटर की, नेक्स्ट उसके बाद मिलेगी सीडीपी की।